Hello friends, exercise 3.3 से क्वेश्चन नंबर 8 करेंगे। The following figures G U N S and R U N S are parallelograms. नीचे ऐसी आपको दो फिगर्स दे रखी हैं, एक है जी यू एन एस, एक और है सेकंड फिगर वो है आर यू एन एस. ये दोनों पैरेललोग्राम्स हैं। फाइंड एक्स एंड वाई, इनमें आपको एक्स की और वाई की यहाँ पे जो अननोन वैल्यू है ये आपको फाइंड करनी है। लेंथ्स आर इन सेंटीमीटर, और ये जो लेंथ यहाँ दे रखी है ये सेंटीमीटर में है। तो ये फर्स्ट फिगर है जी यू एन एस, ये एक parallelogram है। यहाँ एक्स की और वाई की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तो इसमें हमको दे रखी है साइड्स, तो साइड से रिलेटेड इसमें प्रॉपर्टी का हम यूज करेंगे। हमें पता है कि parallelogram की अपोजिट साइड्स जो है लेंथ में बराबर होती हैं, वहां से हमारा रिजल्ट आ जाएगा। तो पहले तो मैं प्रॉपर्टी लिख देता हूं कि opposite sides of parallelogram are equal, ये प्रॉपर्टी होती है। तो देयरफॉर अब यहां पे देख लेते हैं अपोजिट साइड्स को, एस और जी और एन और यू, ये दोनों अपोजिट साइड का एक पेयर है। तो मैं लिख सकता हूं कि एस जी बराबर होगा एन यू के। अब इनकी मैं वैल्यू रख लेता हूं, एस जी के अंदर वेरिएबल है तो इसको मैं इधर रख लेता हूं थ्री एक्स, क्योंकि यहाँ एक्स ही तो मेरे को फाइंड करना है, और एन यू ये मेरे को 18 नंबर दे रखा है तो ये 18 है। अब एक सिंपल सी एक इक्वेशन बन गई है, यहाँ पे x की वैल्यू यहाँ से हमें पता चल जाएगी। x is equal to eighteen, x के पास 3 मल्टीप्लाई में इस तरफ आएगा तो ये डिवाइड में आ जाएगा, तो x is equal to eighteen को 3 से डिवाइड करेंगे तो ये 6 आ गया। तो यहाँ से हमें x की वैल्यू पता चल गई है। अब ये मैंने ये वाला पेयर लिया था, अभी मैं ये बड़े वाला पेयर ले लेता हूँ। तो यहाँ पे जी यू बराबर होगा एस एन के, ये हम यहाँ साइड में कर देते हैं क्योंकि opposite sides of parallelogram are equal, therefore G U बराबर S N. G U is equal to S N. G U में मेरा वेरिएबल है इसलिए मैंने इसको लेफ्ट में रख लिया है। थ्री वाई माइनस वन ये बराबर होगा ट्वेंटी सिक्स के। अब इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं। तो three y as it is रहेगा, ये माइनस का वन पहले इधर जाके प्लस हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स में लग जाएगा जाके, तो ट्वेंटी सिक्स प्लस वन, तो थ्री वाई की वैल्यू हो गई है twenty six plus one twenty seven हो गया। अब y की मेरे को वैल्यू चाहिए तो y अकेला रख लेंगे, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है, थ्री जो डिवाइड यहाँ मल्टीप्लाई में है y के, ये डिवाइड में चला जाएगा, तो y की वैल्यू हो जाएगी ट्वेंटी सेवन बाई थ्री यानी कि नाइन। तो यहाँ से मेरे को y की वैल्यू पता चल गई। इस क्वेश्चन के अंदर, इस फर्स्ट पार्ट के अंदर हमने अपोजिट साइड्स की प्रॉपर्टी का यूज किया है। अब आते हैं इसकी सेकंड फिगर के ऊपर। सेकंड फिगर में parallelogram दिया हुआ है और इसका नाम दे रखा है आर यू एन एस। अब यहाँ आप देखोगे कि इसके अंदर डायगोनल्स दे रखे हैं, तो यहाँ डायगोनल से रिलेटेड जो प्रॉपर्टी है parallelogram की, उसका यहाँ पे यूज होगा। ये डायगोनल है एक आर एन और एक एस यू, ये यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहे हैं। तो इस इंटरसेक्टिंग पॉइंट का मैं कोई नाम रख लेता हूँ, लेट सपोज मैं इसका नाम ओ रख लेता हूँ। अब ये जो यहाँ मेजरमेंट्स दे रखी हैं, ओ से लेके आर तक 16 है, ओ से लेके एन तक एक्स प्लस वाई है, ओ से यू तक वाई प्लस सेवन है और ओ से लेके एस तक ये 20 है। यहाँ पे एक्स की और वाई की, इन दोनों वेरिएबल्स की हमको वैल्यू फाइंड करनी है। अब डायगोनल से रिलेटेड parallelogram की एक प्रॉपर्टी होती है कि parallelogram के जो डायगोनल्स होते हैं ना, वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, यानी जहां भी वो कटते हैं ना, वो हाफ हाफ हो जाते हैं। इस बात का मतलब ये है कि आर ओ जितना है उतना ही ओ एन होगा, एस ओ जितना है उतना ही ओ यू होगा। इस प्रॉपर्टी का हम यहाँ यूज करेंगे। तो सबसे पहले मैं प्रॉपर्टी ही लिख देता हूँ कि diagonals of parallelogram bisect each other. तो यहां से हमें दो रिजल्ट मिलेंगे। देयरफॉर इस फिगर के अंदर, इस फिगर के अंदर जो एस ओ है वो ओ यू के बराबर होगा। एक बात तो मैं ये लिख सकता हूँ, इसमें मैं ओ यू को पहले लिख लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे मेरा वेरिएबल है। तो जो ओ यू है ये बराबर होगा एस ओ के। और दूसरी बात मैं ये लिख सकता हूँ कि ओ एन बराबर होगा ओ आर के, ओ एन बराबर होगा ओ आर के। अब पहले मैं इसे सिंप्लीफाई करूंगा, जो एस ओ और ओ यू है ना, इसे मैं सिंप्लीफाई करूंगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो मेरी इक्वेशन बनेगी वहां पे मेरा एक ही वेरिएबल है। अगर मैं इसको पहले सिंप्लीफाई करूंगा तो यहाँ तो एक्स और वाई दो वेरिएबल है, यहाँ से तो मैं किसी की भी वैल्यू फाइंड नहीं कर सकता। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। पहले आप एस ओ बराबर ओ यू को लेकर वाई की वैल्यू निकालोगे, तो ओ यू है वाई प्लस सेवन और एस ओ की वैल्यू हमको नंबर में ट्वेंटी दे रखी है। तो एक सिंपल सी इक्वेशन बनी है, y की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से y is equal to twenty, ये प्लस का सेवन इधर जाकर माइनस हो जाएगा, तो y की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी माइनस सेवन यानी कि थर्टीन।
अब ये जो y की वैल्यू आई है ना, वो हम यहाँ पे यूज कर लेंगे। अब आते हैं सेकंड पार्ट पे कि जो ओ एन है वो ओ आर के बराबर होगा। तो ओ एन है यहाँ पे x प्लस वाई, तो x प्लस वाई बराबर होगा ओ आर है 16। अब ये इक्वेशन बन गई है। यहाँ दो वेरिएबल है, x की वैल्यू अभी हमको पता नहीं है, x एज इट इज रख लिया, प्लस में y, y हम पीछे निकाल चुके हैं, तो इस वैल्यू को हम यहाँ पे यूज कर लेंगे। तो y की जगह 13 लगा लेंगे, इज इक्वल टू 16। अब यहाँ से x की वैल्यू हम फाइंड कर लेंगे, x इज इक्वल टू ये 16 अपनी जगह पे, x के पास प्लस का 13 है, जब इक्वेशन के दूसरी तरफ जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा, तो यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी 16 माइनस 13 जो कि है 3। तो इस तरह से यहाँ हमने ये x और y निकाल दिए। क्वेश्चन खत्म।